नमस्कार, आज हम लोग बात करने वाले हैं FTP के बारे में। किसके बारे में बात करने वाले? ध्यान से हमारी बात समझ लीजिए। FTP means file transfer protocol. मैंने बताया था आपको ट्रांस, अगर आप लोगों ने प्रोटोकॉल्स वाला वीडियो देखा होगा तो उसमें मैंने प्रोटोकॉल्स की डिटेल बता दी है। अब हम लोग बात करने वाले हैं कैसे कि इंटरनेट पे हम लोग File Transfer करते हैं तो उसमें कौन सा प्रोटोकॉल यूज होता है, उसके बारे में पूरी चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। तो इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा। मैं ratnakar upadhyay बात कर रहा हूं, आप देख रहे हैं unique online guru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। तो दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं FTP की। किसकी बात करने वाले हैं? FTP means file transfer protocol. Actual में ये क्या होता है? यूज टू कॉपी, क्या करता है ये? Use to copy from one host to another. ध्यान से हमारी बात समझ लीजिए, ये क्या करता है? Use to copy file one host to another. Means क्या हुआ कि एक होस्ट से दूसरे होस्ट पे ये कॉपी फाइल करता है। जैसे कि मान लीजिए आप लोग कुछ भी कोई फाइल ओपन कर रहे हो तो कभी-कभी देखना कि आप लोगों पे कहीं-कहीं HTTP लिखा होता है। क्या लिखा होता है? HTTP। तो HTTP जब लगता है समझ लीजिए टेक्स्ट फाइल खुलने वाली है, और जहां पे लग गया FTP means वो फाइल खुलने वाली है दोस्तों। वो क्या करता है? कॉपी करता है, फाइल को कॉपी करता है एक होस्ट से दूसरे होस्ट पे। जो कॉपी करने वाला काम करता है वो हमारा होता है FTP। क्या होता है? क्या होता है? FTP दोस्तों। तो इसकी डिटेल्स आप लोगों को कुछ पता होगी। इसमें जो है यूज टू पोर्ट 21, 21 की बात कर रहा हूं, 21 यूज होता है किसमें? कंट्रोल कनेक्शन की बात कर रहा हूं। किसमें? कंट्रोल कनेक्शन की बात कर रहा हूं। और 20 जो यूज होता है वो है डेटा कनेक्शन में। कंट्रोल कनेक्शन में कितना यूज होता है? कंट्रोल कनेक्शन की अगर मैं बात कर लूं तो इसमें 21 यूज होता है पोर्ट। अगर डेटा कनेक्शन की बात कर लूं तो इसमें 20 पोर्ट यूज होता है, ठीक है। तो ये हमारा FTP का नियम है। लेकिन एक बात ये भी जान लीजिए कि FTP को यूज करने के लिए हमारे पास ऑथेंटिकेशन होना चाहिए, मींस सर्टिफिकेशन होना चाहिए। अगर हम लोग FTP use कर रहे हैं तो सीधी सी बात आप समझ लीजिए कि आपको कोई ना कोई एक डोमेन नेम या होस्टिंग कुछ ना कुछ खरीदना पड़ेगा। उसके बाद आप लोगों को एक आईडी पासवर्ड मिलता है, देन आप लोग जो है इसको FTP को यूज कर सकते हैं, FTP protocol देख सकते हैं। तो ये हमारा होता है FTP protocol, जिसको हम लोग use to copy one host to another की बात करते हैं। इसमें 21 और 20 पोर्ट्स होते हैं और इसमें ऑथेंटिकेशन जो होता है, ऑथेंटिकेशन जो होता है वो मस्ट होता है। मींस आप लोगों को परचेस करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? परचेस करना पड़ेगा, तो आप लोगों को आईडी पासवर्ड मिलेगा, देन आप अपने डेटा को ट्रांसफर आसानी से कर सकते हैं। तो ये हमारा होता है क्या, FTP means file transfer protocol. अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो एक बार लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें, और हां, आप लोगों को अगर कोई सुझाव देना हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।